नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी के लिए bankelal के इस हास्य और मज़ेदार कॉमिक्स को लेकर के आया हूं, जिसका नाम है Vikram chale sasural। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को हम शुरू करते हैं। एक दिन राज दरबार में महाराज की जय हो। महाराज, मैं आपकी ससुराल से आया हूँ, गर्मी बड़ी हो रही है, कम से कम ठंडा पानी तो पूछ लीजिए। विशालगढ़ की सीमा वाले कुएं से ठंडा पानी लाओ। महाराज के ससुराल से यानी मेरे घर से शरबते आजम लाओ। शरबते आजम ग्रहण करने के पश्चात चंदन नगर से आए पत्रवाहक ने वो पत्र राजा विक्रम सिंह को दे दिया और राजा विक्रम सिंह ने पत्र पकड़ाया bankelal को। bankelal, अवश्य ही ससुर श्री के मधुमास की चिट्ठी होगी, इसे तुम ही पढ़ो। तो सब लोग पत्र का मजा लेने के लिए तैयार हो जाओ। अरे मुबारक हो महाराज, महाराज चंदन सिंह जी मधुमास से जिंदा लौट आए हैं। क्या नाना श्री लौट आए? अरे ये क्या लिखा है, राजभोज में बुलाने वाली बात, इसे हजम कर जाता हूँ। हाँ भतीजे, इसी खुशी, इसी खुशी में राजभोज का आयोजन किया जा रहा है, जिसका निमंत्रण महाराज चंदन सिंह बाद में भेजेंगे। महाराज। पत्रवाहक आज्ञा लेकर वहीं से चला गया। सभा समाप्त होते ही bankelal की शैतानी खोपड़ी में कुल बुलाने लगी योजना। अवसर अच्छा है bankelal, फेंक दे अपना पासा और चल दे अपनी चाल। बहुत सोचा bankelal ने, याहू, बन गई मेरी योजना। अब मैं मुच्छड़ और उसके परिवार का खात्मा एक एक करके करूंगा। bankelal ने जल्दी से अस्तबल पहुंचकर घोड़ा निकाला और सबसे पहले मैं विशालगढ़ के उत्तराधिकारी का ही खात्मा करूंगा, ताकि मुच्छड़ की मृत्यु, मृत्यु के बाद मेरे राजा बनने की राह गंजे की मांग की तरह सफाचट एवं चिकनी हो। <laughs> और चल बादशाह, दौड़ लगा केसर नगर की ओर, जहां मुझे रचना है षड्यंत्र। के कया? अबे के कया तने? अरे कमबख्त, जिस थाल में खावे है उसी में छेद करन लाग रिया से। पर मैं भी के कर सकूं सू। जल्द ही bankelal चंदन नगर के पड़ोसी राज्य केसर नगर के राजमहल में जा पहुंचा। महाराज के सर, मेरा मतलब केसर सिंह जी, bankelal का प्रणाम। bankelal, तुम विशालगढ़ से यहाँ क्या लेने आए हो? कद्दू। मैं कुछ लेने नहीं महाराज, बल्कि देने आया हूँ। एक समाचार फड़कता हुआ है महाराज, आप भी सुनेंगे तो फड़क उठेंगे। तो फिर जल्दी से फड़काओ, वैसे मेरी बाईं आंख तो सुबह से फड़क रही है। महाराज, आपका जानी दुश्मन चंदन नगर का राजा चंदन सिंह मधुमास मनाकर वापस लौट आया है। ये सुनते ही राजा केसर सिंह के तोड़िया मतलब त्योरियों में बल पड़ गए, पूरे तन बदन में जैसे आग लग गई। क्रोध से वो थर थर कांप उठा, रोंगोटे ऐसे खड़े हो गए जैसे कमान पर तीर। चंदन सिंह का नाम सुनते ही मुझे कुछ होने लग जाता है।
मुझे पता है कि आप उसके जानी दुश्मन हैं, इसलिए तो आपके पास आया हूँ महाराज। राजा केसर सिंह गुस्से से पागल हो गया। महाराज, ये आप क्या कर रहे हैं? चंदन सिंह का नाम सुनकर मैं गुस्से से पागल हो जाता हूँ। चर। केसर सिंह को जब भी भयानक क्रोध आता था तो वो ऐसे ही अपने वस्त्र फाड़ता था। समाचार अभी पूरा नहीं हुआ है महाराज, थोड़े वस्त्र बचा के रखिए। चंदन सिंह वापस लौटने की खुशी में भोज का आयोजन कर रहा है और उसमें शामिल होने आ रहा है चंदन सिंह का नाती मोहक सिंह। ये खबर सुनकर तो राजा केसर सिंह और भी भयानक रूप से पागल हो उठा। चर, क्या अब आएगा खेल का असली मजा। किंतु मोहक सिंह से हमारा क्या मतलब, हमें बदला तो चंदन सिंह से लेना है, खामाखा कपड़े फड़वा दिए। मैं खामाखा कोई काम नहीं करता महाराज, जरा दिमाग तो लगाएं, जरा दिमाग लगाएंगे तो अपने बचे वस्त्र भी फाड़ डालेंगे। वो कैसे? अबे लठ, अगर आप मोहक का हरण कर लें और बदले में चंदन से जो मांगेंगे वो आपको मिलेगा कि नहीं, मतलब फिरौती, और मोहक सिंह को अकेले भेजने का इंतजाम मैं कर ही दूंगा। वो मारा। दूसरे ही पल हिया, मैं राजकुमार मोहक सिंह का हरण करूंगा, बदला, भयानक बदला। <laughs> मगर bankelal, तुमने नहीं बताया कि इसमें तुम्हारा क्या फायदा है। अरे ये क्या कर रहे हो, मेरे कपड़े क्यों फाड़ रहे हो? मुझे जब गुस्सा आता है महाराज तो मैं सामने वाले के वस्त्र फाड़ देता हूँ, और अभी मुझे गुस्सा आपकी बात सुनकर आया। मेरा फ़ायदा इसमें यह है महाराज कि एक तो ये सूचना आपको देकर मैं आपसे धन प्राप्त कर लूँगा, दूसरे मैं अपने हाथ से उस पाजी राजकुमार को शेरों की मांद में छोड़कर आऊँगा, क्योंकि एक दिन उसने मेरी चोटी का मजाक उड़ाया था, जिसमें, जिसे मैं शेर की पूंछ के साथ बांधकर रस्सा कस्सी वाला खेल खेल रहा था। और मेरा फ़ायदा ये होगा कि मुझे मेरी बहन की खुशियाँ वापस मिल जाएंगी, चाहे मोहक चंदन सिंह को जिंदा मिले या ना मिले, मुझे मंजूर है। इस प्रकार षड्यंत्रों के ताने बाने बुने जाने लगे। फिर अगले दिन bankelal पहुंचा विशालगढ़ के राज दरबार में और लीजिए महाराज, चंदन नगर से निमंत्रण पत्र भी आ गया है। और महाराज आपको नहीं बुलाया, मेरा मतलब महाराज चंदन सिंह ने केवल अपने नाती मोहक सिंह को भोज में शामिल होने का निमंत्रण भेजा है, क्योंकि वो कम खाता है। वाह, तब तो खूब मजा आएगा, मैं तो वहाँ ज़रूर जाऊँगा। मज़ा तो मुझे भी आएगा, क्योंकि ये नकली पत्र मैंने ही भेजा है। हम भी जाएंगे अवश्य महाराज, ससुराल में तो बिना बुलाए ही जाते हैं।
किंतु ये सुनते ही स्वर्णलता को क्रोध आ गया। हरगिज नहीं महाराज, बिन बुलाए मैं आपको नहीं जाने दूंगी। पिताश्री माताश्री ठीक कहती हैं, फिर आप वहां जाकर क्या करेंगे? नाना श्री ने मुझे ही बुलाया है तो फिर मुझे ही जाने दे। राजकुमार ठीक कहते हैं महाराज, भोज पर बिन बुलाए आपका ससुराल जाना उचित ना होगा। तब सर्वसम्मति से मोहक सिंह को ही भेजा जाना तय हुआ। पुत्र अपना ध्यान रखना, नाना श्री को तंग मत करना। तंग नहीं करूंगा माता श्री, मगर उन्हें अपना घोड़ा तो ज़रूर बनाऊंगा। वाह, खूब मजा आएगा जब मैं अपने घोड़े को चाबुक मारूंगा। <laughs> लात मारने से भी घोड़े और गधे चल पड़ते हैं भतीजे। अये तड़ाक, अये सेनापति, तुमने मुझे लात क्यों मारी? बुरा मत मानो bankelal, मैं तो तुम्हारी बात की सच्चाई जांच कर रहा था। अरे मगर सैनिक कहाँ है? मेरा पुत्र क्या रथ में अकेला चंदन नगर जाएगा? सैनिकों की क्या जरूरत है महाराज, राह के बीच में बस एक चीतों वाला जंगल ही तो पड़ता है। डरने की कोई बात नहीं महाराज, आप निश्चिंत रहिए। पिताश्री, आप भूल गए कि मैंने एक तेंदुआ को मारा मारा हुआ है। मोहक ने तेंदुआ मैं हूँ bankelal comics में मारा था। सारथी रथ दौड़ाओ, कहीं मुझे भेजने का इनका विचार ही ना बदल जाए। मोहक सिंह विशालगढ़ से चंदन नगर की ओर रवाना हुआ, लेकिन अगले दिन ही महाराज की जय हो। महाराज, मुझे महाराज चंदन सिंह ने भेजा है ये पत्र देकर। प, प, पत्र? जरूर ये हमारे लिए भी निमंत्रण पत्र होगा। बुढ़ा भुलक्कड़ है, पहले भूल गया होगा। bankelal पत्र पढ़ो, इसमें जरूर मोहक के अपहरण की खबर होगी। bankelal ने वो पत्र पत्रवाहक से ले लिया और पढ़ते ही मन ही मन खुशी से उछल पड़ा। bankelal मुबारक हो, अपने मोहक का हरण हो गया है। bankelal पत्र में क्या लिखा है? किंतु प्रत्यक्ष bankelal ने बनाई रोनी सूरत। महारानी जी गजब हो गया, भतीजे मोहक को चंदन सिंह के जानी दुश्मन राजा केसर सिंह ने अगवा कर लिया है। नहीं क्या? bankelal पत्र मुझे दो। स्वर्णलता के आंसू बहे तो फिर रुकने का नाम ना लिया। वो पत्र पढ़ने लगी। पुत्री दामाद श्री आयुष्मान, बड़े दुख के साथ सूचित कर रहा हूँ कि मेरे नाते मोहक सिंह पुत्र विक्रम सिंह का मेरे जानी दुश्मन राजा केसर सिंह के पुत्र बचेर सिंह ने हरण कर लिया और फिरौती फिरौती में मांगा है भानुमति से मेरा तलाक। अब तुम ही बताओ कि मैं क्या करूं। तलाक दिया तो भानुमति के सातों पुत्र मुझे सिलबट्टे पर रखकर मेरी चटनी पीस डालेंगे और फिर मेरे ताजे और फिर मेरे ताजे बच्चे कंगन सिंह पुत्र चंदन सिंह का क्या होगा, जो हकीम लुकमान पुत्र सुक सुकमान की कृपा से पैदा हुआ। आने की ज़रूरत नहीं, पत्र से अपनी बहुमूल्य राय भेज दें। तुम्हारा अभागा पिता चंदन सिंह पुत्र पीड़ा सिंह।
पत्र पढ़ते ही स्वर्णलता गस खाकर गिर पड़ी। पुत्र मोहक, स्वर्ण की होया, कहीं जिंदगी से तलाक तो नहीं ले लिया? राजवैद्य को बुलाओ ताकि जो थोड़ी बहुत सांस हो वो वैद्य उसे अपनी दवा से बंद कर दे। राजवैद्य सिर के बल दौड़ा आया, महारानी का निरीक्षण किया। महाराज, उन्हें मिर्ची का दौरा लगता है, इनके खानदान में ज़रूर कोई मिर्ची का रोगी होना चाहिए। महारानी के साथ साथ मुझे उसका भी उपचार करना होगा, मगर फिलहाल महारानी के चेहरे पर जल के छींटे देकर इन्हें होश में लाना ज़रूरी है। महामंत्री ने जैसे ही जल के छींटे महारानी के चेहरे पर छिड़के की, महाराज मेरे पुत्र को बचाइए। किंतु महाराज, फिर तो महाराज चंदन सिंह जी को तलाक देना होगा और ये तो उनके साथ अन्याय होगा। महाराज सत्तो यानी अपने सात सौतेले बेटों के हाथों वे बेमौत मारे जाएंगे, तब फिर क्या किया जाए? मेरे विचार में तो आपको सेना लेकर चंदन नगर चलना चाहिए ताकि महाराज चंदन सिंह के साथ मिलकर दुश्मन पर चढ़ाई की जा सके। इतनी सी बात के लिए युद्ध की क्या ज़रूरत है महाराज? युद्ध में कितने सैनिक खामाखा मारे जाएंगे। महाराज चंदन सिंह को तलाक दे देना चाहिए। महाराज मेरा पुत्र, उसे बचाइए, मुझे चंदन नगर ले चलिए। धैर्य रखो रानी स्वर्णलता, हम तुम्हें चंदन नगर ले चलेंगे। किंतु महाराज बिन बुलाए कैसे जाएंगे? सेनापति, सेना भोज में शामिल होने नहीं जा रही है। फिर क्या फ़ायदा? तब महामंत्री की राय ही मानी गई। विक्रम सिंह ने राज्य की जिम्मेदारी अपने लौटने तक महामंत्री को ही सौंप दी। चंदन नगर की ओर कूच करो। मैं तो पहले ही कह रहा था कि महाराज की भतीजे मोहक को अकेला मत भेजिए, राह में चीतों का जंगल है। चीतों से मतलब ऐसे ही खतरों से था, पर मेरी बात कोई समझा ही नहीं। आह, मेरा लाल। दुखी ना हो महारानी जी, आपका लाल तो आपके साथ ही है, मेरा मतलब bankelal. इधर चंदन नगर में हड़कंप मच गया। महाराज, महाराज गजब हो गया। क्या हुआ सेनापति, कहीं मेरा दामाद तो नहीं आ गया? महाराज, दुश्मन विशाल सेना लिए चंदन नगर पर चढ़ाई करने आ रहा है। क्या? सुनो जी, अब मुझे मेरे बेटे के साथ कुछ दिनों के लिए मायके भेज दो, बच जाओ तो वापस बुला लेना। जबकि चंदन सिंह ने चंदन सिंह के कान जैसे युद्ध की आशंका से ही बहरे हो चले थे। सेनापति, दुश्मन को ये समझाओ कि मेरा जोड़ों का दर्द ठीक होते ही मैं बाद में युद्ध करूंगा, कोई ज़बरदस्ती नहीं है युद्ध की। हाँ, मैंने उसे मैंने उसे ये बात बहुत समझाई महाराज कि दोनों टांगे कब्र में लटकी पड़ी है, वो तो आपके जो आपके जोड़ तोड़ने के लिए बड़ा ही चला आ रहा है। तभी एक सैनिक और वहां आ पहुंचा। महाराज, घबराने की कोई बात नहीं, जिसे हम दूर से देखने पर दुश्मन की सेना समझ रहे थे वो तो दरअसल दामाद श्री विक्रम सिंह जी हैं, जो अपनी सेना के साथ महल की ओर आ रहे हैं। क्या? अरे तो कमबख्त तो उसे खदेरा क्यों नहीं?
उसी समय विक्रम सिंह इत्यादि ने वहां प्रवेश किया। स्वर्णलता को देखते ही चंदन सिंह चंदन सिंह का बाप का प्यार उमड़ आया और वो अग पकड़ मंत्री की पकड़ से छूट निकले। पिताश्री और वो अंग पकड़ मंत्री की पकड़ से छूट निकले। पिताश्री, पुत्री, महाराज भागिए मत, कहीं हड्डियां जिस्म से बाहर ना आ गिरे। आ, पुत्री तू इतनी मोटी कैसी हो गई, मैं तुझे अपने सीने से भी नहीं लगा पा रहा। महाराज ज़्यादा जोर से मत बोलिए, कहीं गला ना घुट जाए। पिताश्री मैं तो यहाँ हूँ, आप तो अपने दामाद के गले लगे हुए हैं। क्या? छी छी छी। तभी वस्त्रों से इतनी भयानक बदबू आ रही है, इन सबको खाना कहाँ से खिलाऊंगा। इस उम्र में विवाह करके ससुर श्री ने अपना बेड़ा गर्क ही कर लिया है। पिता, पुत्री और दामाद मिलन के पश्चात, लो पुत्री ये तुम्हारा नया भाई है, यानी आठवां भाई। मेरा भाई, मैं इससे मिली भी तो किस मुहूर्त में। <laughs> महाराज चक्कर तो नहीं आ रहे, मैंने पकड़ा नहीं हुआ है। महाराज मुंह दिखाई की महाराज मुंह दिखाई की रस्म तो पूरी करनी ही होगी। मैं तो थैली घर भूल आया हूँ महारा महारानी। bankelal तुम्हारे पास सवा रुपया है तो दे दो, घर पहुँच कर दे दूंगा। नहीं पुत्री, बच्चे को मुंह दिखाई देने की ज़रूरत नहीं है। मैंने जो भेंट तुम्हें दी, देनी थी उस उस उसमें उसमें से मुंह दिखाई काट कर हिसाब बराबर कर लूँगा। <laughs> हाय मेरा नाती। ठीक है पिताजी, पर मेरा लाल कहाँ है, मुझे मेरा मोहक ला दो। कुछ देर पश्चात कुछ देर बाद bankelal, हमारी डूबती नैया को अब तुम ही पार लगा सकते हो, हमारे पुत्र मोहक का पता लगाकर। bankelal जल्दी जाओ ना, मेरा कलेजा बैठा जा रहा है, ना जाने मेरा पुत्र किस हाल में हो। bankelal जल्दी जाकर मोहक की खोज करो, ये तुम्हारा मुझ पर भी एहसान होगा। <laughs> जितनी जल्दी मोहक मिल जाएगा, दामाद जी भी उतनी जल्दी यहाँ से रवाना हो जाएंगे। bankelal को मोहक सिंह की खोज में निकलना ही पड़ा। bankelal जिंदाबाद और वापसी पर मुर्दाबाद। bankelal तेजी से घोड़ा दौड़ाता केसर नगर की ओर चल पड़ा। केसर सिंह से मोहक सिंह को लाकर अब मैं फेंकूंगा शेर वाली गुफा में। मगर तभी <laughs> ये जाल किसने फेंका? मैंने। मेरा नाम है कायकू। मुझे राजा केसर सिंह ने आदेश दे रखा है कि कोई भी इधर आए तो मैं उसके खून से यहाँ के पेड़ पौधे को सींच दूं। और अब मैं बाहर निकालता हूँ छोटा खूनी धार धार लगा लूं। <laughs> अब क्या करूं, ये कायकू तो मेरे खून से पेड़ पौधों को सींचने की तैयारी कर रहा है। क्या देख रहा है मेरा गणासा, इसकी एक ही चोट से बड़े बड़े किले ध्वस्त हो जाते हैं। इसका नाम मैंने छोटा खूनी रखा है। धार लगा लूं?
और अब छोटा खूनी से मैं तेरी खोपड़ी को दो भागों दो भागों में विभक्त करके पेड़ पौधे सींचूंगा। धार लगा ली। नहीं कायकू भाई ठहरो। भाई तूने मुझे भाई कहा। <laughs> ऐसा कहकर तूने मेरे भाई के प्यार को जगा दिया। बोल तेरा नाम क्या है? bankelal. bankelal मेरा भी एक भाई था जो मुझे बहुत पीटता था, पर एक दिन वो बचपन में एक मेले में मुझसे बिछुड़ गया था। दरअसल उस मेले में एक भालू आ गया था। ये तो मुझे बाद में पता चला कि लोग मुझे भालू समझकर बैठे थे। बाद में उसकी भगदड़ में कुचली हुई लाश मुझे मिली थी। मेरे भाई को मेरे बाल बहुत अच्छे लगते थे, वो मुझे भालू कहकर चिढ़ाता था। उसकी याद में मैंने कई भालू मारे और उनके बाल गोंद से अपने शरीर पर चिपका लिए। अब मैं तुझे नहीं मारूंगा। <laughs> आ, मेरे मरे हुए भैया, तू नरक में ना जाने कैसे रह रहा होगा। मुझे राजा केसर सिंह के पास ले चलो। पर bankelal, तुम महाराज से मिलने नगर वाले सीधे रास्ते से क्यों नहीं गए? मुझे महाराज ने इसी ओर से आने को कहा था। ओह, तो फिर जरूर महाराज ने इसे यहाँ मेरे हाथों मरने के लिए भेजा होगा। पर अब मैं इसे नहीं मार सकता, मुझे जाल से बाहर निकालो। कायकू ने उसे फौरन जाल से बाहर निकाला और इस गुफा को पार करने के बाद हम केसर महल पहुंच जाएंगे। मगर जैसे ही bankelal गुफा से गुजरा, bankelal चाचा मुझे यहाँ से बाहर निकालो। ओ, तो मोहक यहाँ कैद है। अबे चुपचाप पड़ा रहा, मैं यहाँ तेरी जान बचाने नहीं आया। तू तू तो मेरी चुटिया काटना काटना चाहता था ना। bankelal चाचा मुझे माफ़ कर दो, मैं अपने माँ बाप का इकलौता हूँ। <laughs> मगर bankelal ने उसकी एक ना सुनी। कायकू गुफा के रास्ते bankelal के साथ सीधा राजा केसर सिंह के सामने पहुंचा। महाराज की जय हो। ओ, अच्छा हुआ महाराज आप वस्त्र पहनकर बैठे हैं। मैं आपके लिए जीता जागता समाचार लाया हूँ जिसका नाम है bankelal. ओ bankelal, तुम आओ आओ। कायकू ने इसे मारा क्यों नहीं? अब यह मुझसे धन मांगेगा। महाराज मोहक और धन की अलग अलग बोरियां बनाकर मुझे दे दीजिए, इस तरह मेरा बदला भी पूरा हो जाएगा। और जब चंदन सिंह अपनी पत्नी को तलाक दे देगा तो आपका भी बदला पूरा हो जाएगा। bankelal सौदा इस हाथ दे और उस हाथ और उस हाथ ले। bankelal सौदा इस हाथ दे और उस हाथ ले होगा, यानी जब तक चंदन सिंह मेरी बात मान नहीं लेता तुम्हें मोहक सिंह नहीं मिलेगा। पर चंदन सिंह तो अभी तलाक दे ही नहीं रहा, तो तुम्हें उसे तलाक देने के लिए मजबूर करना होगा। कायकू धमकी दे। अगर तुमने ऐसा ना किया तो मैं छोटा खूनी से तुम्हारा सिर टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। धार लगा लूं? मगर तुम इस बुढ़ापे में उसका तलाक क्यों कराने पर तुले हो? क्या भानुमति तुम्हें पसंद आ गई है? वो मुझे क्या पसंद आएगी, मैंने ही तो उसे पहले तलाक दिया था। <laughs> दरअसल मैं अपनी बहन तारा रानी का विवाह चंदन सिंह से करना चाहता हूँ। क्या? मेरी समझ में नहीं आई महाराज कि आप अपनी बहन का विवाह चंदन सिंह से करने की बजाय उसे कुएं में धक्का क्यों नहीं दे देते? मैंने तो कुएं का पता भी बताया था bankelal. और ये सुनते ही केसर सिंह पुनः गुस्से से पागल हो उठा। नहीं, चर। तारा रानी के चार पतियों की मृत्यु के बाद मैंने चंदन सिंह को पांचवें वर के रूप में चुना था, क्योंकि उसकी न सिर्फ शक्ल ही उसके पहले पति से मिलती थी बल्कि नाम भी वही था, यानी चंदन सिंह। यही सोचकर मैंने चंदन सिंह को विवाह का प्रस्ताव भेज दिया था, किंतु उस जर्जर इमारत ने मेरा प्रस्ताव ना सिर्फ नामंजूर कर दिया बल्कि अपना विवाह भी रचा लिया, और वो भी उसने और वो भी उससे जिसे मैंने तलाक दिया तलाक दिया था। इसके अलावा चंदन सिंह को मैं दहेज में धन भी दे रहा था। शांत हो जाए महाराज, या फिर पहले अब पहले और वस्त्र मंगाकर पहन लिए। सब कुछ सुन लेने के बाद bankelal ने उसे आश्वस्त किया, आप फिक्र मत करें महाराज, आपका बदला अवश्य पूरा होगा। आ, आप आप अपनी बहन की डोली तैयार रखें। मैं यूं गया और चंदन सिंह को दूल्हा बनाकर यूं वापस लौटा। कैकू bankelal को बाइज्जत चंदन नगर की सीमा पर छोड़ आओ, क्योंकि अभी इसे मारना ठीक नहीं होगा। तीसरी बार आएगा तो तीसरी बार आएगा तो मार देंगे। जो आज्ञा महाराज। कायको ने उसे और उसके घोड़े को चंदन नगर की सीमा पर छोड़ दिया। और अब देखो मेरे जलवे की मैं कैसे बूढ़ा चंदन सिंह को अपनी पत्नी को तलाक देने और तारा रानी से विवाह करने पर तैयार करता हूँ। उसी रात, अरे bankelal तुम लौट आए, मोहक सिंह का कुछ पता चला? महारानी का रो रो कर बुरा हाल हो रहा है, वो अभी मुंह धोने गई है। महाराज, मुझे कुछ देर पूर्व स्वप्न में ये भविष्यवाणी हुई है कि अगर अगर महारानी द्वारा रानी भानुमति के कक्ष से चुराए गए तौलिए से अपना मुंह पोंछे तो मोहक का पता चल जाएगा। तब फिर मुझे देर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि रानी भानुमति इस समय सो रही है और ससुर श्री चंदन सिंह हकीम हकीम लुकमान से अपनी मालिश करवा रहे हैं। वाह बेटा बाके, बन गई बात। विक्रम सिंह के कक्ष से बाहर निकलते ही bankelal जा पहुंचा चंदन सिंह के कक्ष में, जहां हकीम लुकमान अभी अभी उसकी उनकी मालिश करके और हिलने को मना करके गया था। अरे बेटी तुम आओ, मैं आपकी बेटी नहीं महाराज bankelal हूँ। अंधे कहीं का। ओह bankelal, शायद तुम तुम भी हकीम लुकमान से अपनी मालिश करवाने आए हो। लुकमान मालिश सचमुच अच्छी करता है, मुर्दा भी खड़ा हो जाए, पर आप खड़े होने की कोशिश मत कीजिएगा महाराज। और हाँ, मैं ये कहने आया था कि महाराज की यहाँ आप मालिश करवा रहे हैं और वहाँ मैंने आपके कक्ष में किसी अन्य पुरुष को जाते देखा था।
चंदन सिंह लड़खड़ाते हुए उठा, क्या तुम्हारे पास मेरी तलवार है? महाराज, मैं तलवार लेकर आया हूँ। bankelal, मुझे छोड़ मत देना, क्योंकि अंग पकड़ मंत्री छुट्टी पर चला गया है। वैसे अगर मैंने तलवार ना पकड़ी होती तो तुम्हें मुझे तुम्हें मुझे पकड़ने की ज़रूरत ना पड़ती। हकीम लुकमान से रोज मालिश करवा करवा कर मेरा बदन कसरत हो गया है। मेरा बदन कसरती हो गया है। जी हाँ महाराज, वो तो दिख रहा है। <laughs> वो देखिए महाराज, वो साया आपके कक्ष से निकल कर जा रहा है। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये अंधा अपने दामाद को नहीं पहचान पाएगा। पर ये पराया पुरुष मेरे कक्ष से क्या कर, मेरे कक्ष में क्या करने गया था? पर ये पराया पुरुष मेरे कक्ष में क्या करने गया था? अबे औंधे, अभी भी नहीं समझा। महाराज, अब आप महारानी जी को तलाक दे ही दो, दे ही दो तो अच्छा होगा, अन्यथा कल लोग आपके नाम पर थू थू करेंगे। समझे महाराज, समझे महाराज जी, समझे महाराज या नहीं? <laughs> क्या? ओह, मैं समझ गया, किंतु bankelal, अगर मैंने उसे तलाक दे दिया तो फिर मुझे इस उम्र में दूसरी लड़की कौन देगा? उसकी व्यवस्था भी मैंने कर दी है महाराज, आप तलाक देकर जल्दी से वापस आइए। तो फिर ठीक है। रानी भानुमति अपने कक्ष में पहुंचकर, हमने तुझे तलाक दिया। क्या? नहीं स्वामी, मैं निर्दोष हूँ। तुम्हें अग्नि परीक्षा देनी होगी। नहीं, मैं जल जाऊंगी। तो फिर मैं तुझे तलाक देकर दूसरा विवाह करने जा रहा हूँ। स्वामी, मुझे छोड़कर मत जाइए, मेरे सत्तों को, मेरे सत्तों को पता लग गया है। मैं कल राष्ट्रीय शोक घोषित कर दिया ज... स्वामी, मुझे छोड़कर मत जाइए, मेरे सत्तों का पता लग गया तो कल राष्ट्रीय शोक घोषित कर दिया जाएगा, क्योंकि वो आपको छोड़ेंगे नहीं। रानी भानुमति चंदन सिंह के पीछे ना जा पाई, क्योंकि तभी नन्हा राजकुमार रोने लगा था। जबकि चंदन सिंह भानुमति को तलाक देकर जल्दी से bankelal के पास पहुंचा। आप आ गए महाराज, तलाक दे दिया ना? तलाक देने में भला कितनी देर लगती है, मगर अब तुम जल्दी से मुझे उस कन्या के घर ले चलो। जी हाँ महाराज, बैठो घोड़े पर, मैं आपको घोड़े पर बांध देता हूँ ताकि कहीं आप गिर ना जाएं। bankelal क्या चक्कर चला रहा है? मगर bankelal की बदकिस्मती ने सेनापति मरखप उन्हें रहस्यमय ढंग से महल से निकलते देख उनके पीछे लग गया था। अब अब चंदन सिंह राजसी पोशाक में था, जबकि इधर रानी भानुमति ने महल सिर पर उठा लिया। अरे कोई रोको बुढ़ऊ को, वो मेरी सौत ले लाने जा रहा है। सौत? भानुमति ने रो रो कर सारा किस्सा सुनाया। तभी आ पहुंचा सेनापति मरखप भी। महाराज, bankelal चंदन सिंह जी को केसर नगर की ओर ले गया है। अगर केसर नगर जाने वाली मार्ग पर कायकू ना खड़ा होता तो मैं पूरे षड्यंत्र का पर्दाफाश करके लौटता, पर फिलहाल मुझे इतनी ही भनक लगी है कि bankelal चंदन सिंह का विवाह तारा रानी से कराने वहां गया है।
ये सुनते ही भानुमति के आंसू बहने लगे। हाँ महाराज, मुझे भी यही कह रहे थे कि मेरे कक्ष में कोई पराया पुरुष आया था, इसलिए वो मुझे तलाक देकर दूसरी शादी करने जा रहे हैं। किंतु मैं तो bankelal के कहने पर ही आपके कक्ष में तौलिया चुराने गया था, ताकि bankelal के स्वप्न के अनुसार मोहक सिंह मिल सके। ओ, तो पराया पुरुष आप थे, आप तो अपने हैं। तब तो फिर महाराज जल्दी कीजिए, ये विवाह हो गया तो गजब हो जाएगा। सेनापति, तुमने गुफा तक का मार्ग सेनापति तुमने गुफा तक का मार्ग तो देख ही लिया है, जल्दी से सेना को तैयार होने का आदेश दो, हम अभी केसर नगर पर चढ़ाई करेंगे। जो आज्ञा महाराज। केसर नगर के राजमहल में bankelal अपनी योजना को पूर्ण रूप से सफल करने में जुटा हुआ था। महाराज, मैंने अपना वादा पूरा कर दिया। चंदन सिंह जी दूल्हा के दूल्हा बने सामने बैठे हैं। अब आप मुझे धन, धन और मोहक सिंह बोरी में डालकर दे दें। अवश्य अवश्य bankelal, धन उधार रहा काय को, bankelal को मोहक सिंह दे दो। <laughs> जाओ जल्दी करो, आज मैं खुश हूँ, जल्दी। bankelal, मैंने तुम्हें चंदन सिंह के साथ गुफा में जाते देखने के तुरंत बाद ही मोहक सिंह को बेहोश करके इस बोरी में डालकर तुम्हें देने के लिए तैयार कर दिया था। वाह, इस बार तो योजना की टांग कहीं भी नहीं टूटी। bankelal बोरी लेकर चल पड़ा। अब ये बोरी ले जाकर मैं जंगल में डाल दूंगा और प्रातः स्वप्न का बहाना बनाकर लाश को वहां से बरामद करा, बरामद करा दूंगा। <laughs> हो सकता है पुत्र बिछो का आघात लगते ही मुच्छड़ भी तुरंत परलोक सिधार जाए। लेकिन bankelal अभी गुफा से कुछ ही दूर आगे बढ़ा था कि bankelal, ये क्या, मुच्छड़ पूरी सेना के साथ यहाँ क्या कर रहा है? bankelal, चंदन सिंह जी कहाँ है? च, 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 चंदन सिंह जी, वो, वो तो मैं। bankelal के घोड़े पर लदी इस बोरी में क्या है? bankelal, इस बोरी में क्या है? ब, ब, बोरी में मारे गए bankelal. bankelal के कुछ कह पाने से पूर्व ही सेनापति ने बोरी का मुंह खोल दिया और इसमें तो राजकुमार मोहक सिंह का लाश है महाराज। नहीं, मेरा पुत्र, मेरा पुत्र। और तभी आ, मैं कहाँ हूँ? अरे ये तो जीवित है, मगर इसे बोरी में बंद क्यों नहीं किया? अरे ये तो जीवित है, मगर इसे बोरी में बंद क्यों किया हुआ है? मोहक, मेरे लाल। bankelal, आखिर तुम मोहक सिंह को ढूंढ ही लाए और हम सेनापति के बहकावों में आकर तुम्हारे विषय में ना जाने क्या क्या गलत सोचते चले गए। महाराज, ये तो बड़ी गलत बात है, मैं तो अपनी जान पर खेलकर मोहक को बचा कर लाया हूँ। चल बेटा bankelal, योजना की सारी टांग तो टूट गई, अब अपनी गर्दन बचा।
तब चंदन सिंह के विषय में बताने के साथ ही bankelal बोला, महाराज, मैं तो मैंने तो यही सोचा था कि मोहक सिंह को सुरक्षित महल में पहुंचाकर मैं सेना लेकर आऊंगा और केसर सिंह पर आक्रमण करके चंदन सिंह को भी बचा लूंगा। अब हमें तुरंत आक्रमण अब हमें तुरंत आक्रमण कर देना चाहिए। तो फिर चलो। गुफा के द्वार पर छोटा खोनी लेकर कैकू सेना पर झपट पड़ा। धार लगा ली, आ जाओ सामने। मगर कायकू के सैनिकों ने संभलने का एक भी मौका नहीं दिया। आ, अरे कमबख्तो, इतने सारे मिलकर एक को मार रहे हो, हिम्मत है तो एक एक करके बिना तलवार के और सिर झुकाकर मेरे सामने आओ। आ, बेचारा कायकू सैनिक आगे बढ़ते चले गए। इधर चंदन सिंह विवाह मंडप में बैठा ही था कि महाराज गजब हो गया, चंदन नगर की सेना ने केसर नगर पर गुफा के रास्ते चढ़ाई कर दी है और सेना यहाँ पहुँचने ही वाली है। क्या बुरे समाचार अभी खत्म नहीं हुए थे महाराज? आपकी बहन तारा रानी का विवाह मंडप में लाए जाते समय दमे का दौरा पड़ जाने के कारण देहांत हो गया है। क्या? चंदन सिंह, ये सब तेरे कारण हुआ, मैं तो अपने पजामे के नारे से तेरा गला दबा दूंगा। कमबख्त, पजामा तो ऊपर कर ले। आ, तभी वहां आ पहुंचे विक्रम सिंह और उसकी सेना। तेरा खे, तेरा खेल खत्म हो गया दुष्ट राजा। आ, और फिर जब चंदन सिंह को हकीकत का पता चला तो उसने मांगी भानुमति से माफी। फिर जैसे ही सब महल वापस लौटे, अरे राजगुरु, आप विशालगढ़ से यहाँ क्यों आए हैं? मुझे आना ही पड़ा। दरअसल मैं मोहक की जन्म कुंडली का निरीक्षण कर रहा था। मुझे पता चला कि अगर इन नक्षत्रों में नाना अपनी नानी का मुंह देखेगा तो नानी के नानी के पिता पर मृत्यु का हमला नहीं हो। मुझे आना ही पड़ा। दरअसल मैं मोहक के जन्म कुंडली का निरीक्षण कर रहा था। मुझे तो मुझे पता चला कि अगर इन नक्षत्रों में नाना अपनी नाती का मुंह देखेगा तो नाती के पिता पर मृत्यु का हमला हो सकता है। मैं यही बताने यहाँ आया था। मैं इसलिए तो मोहक सिंह को बोरी में डालकर ला रहा था महाराज, ताकि कहीं भूल से नाना ना, नाना नाती एक दूसरे को देख ना ले। मुझे इस बा, इस बारे में शिवजी ने दर्शन देकर पहले ही कहा था। और मेरे प्यारे bankelal, आ गले लग जा। <laughs> अगर मुझे ये बात पता होती तो मैं चंदन सिंह को ले जाकर सीधा मोहक के पास ना खड़ा कर देता। <laughs> मगर अब क्या हो सकता था। उसके बाद हुआ भोज, जिसमें छत्तीस प्रकार के व्यंजन शामिल थे खिचड़ी के रूप में। तो इसी के साथ bankelal की ये हास्य और मज़ेदार कॉमिक्स यही समाप्त होती है। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में लिख करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। Thanks for watching my video.